वो जो थर्ड पर्सन है वो भी अपने आप चली जाएगी और उनके लिए भी ब्लेसिंग देना है कि वो भी अपनी लाइफ में खुश रहे, हैप्पी रहे, उनको भी वो प्यार मिले जो शायद नहीं मिला है, इसीलिए वो यहाँ आई है। सो लेट्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो चैनल को, लाइक करो वीडियो को और बाजू में जो बेल आइकॉन है उसको क्लिक करो ताकि मेरा कोई भी वीडियो आए वो आपको सबसे पहले मिले। और ये वीडियो उन लोगों तक पहुंचाओ जिसके मन में सवाल है कि हम दूसरों के लिए हीलिंग कैसे कर सकते हैं। यस, आज का टॉपिक है हमारा, हम दूसरों के लिए हीलिंग कैसे कर सकते हैं। हो सकता है आप अपने दोस्त के लिए, हमारे आपके फैमिली के लिए, या तो किसी के भी लिए आप करना चाहते हो, अननोन लोगों के लिए भी, तो कैसे कर सकते हो।
फूलों में खुशबू है, इस दिल में एक तू है, जन्मों के साथी हम साथ साथ है, जन्मों के साथी हम साथ साथ है।
Hello my dear happy beautiful soul, thank you so much. आज हमारे पॉडकास्ट का सिक्स्थ एपिसोड है and thank you for your love, your support and your comments. Thank you, thank you so much. And मेरी तरफ से भी आपको बहुत बहुत सारा प्यार। सो, जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, मेरा नाम है Nikunjkumari Brahmbhatt. I am happy transformation coach. तो मेरा मिशन है कि मैं वन मिलियन लोगों को हेल्प करूं कि वो भी अपनी लाइफ में हैप्पी ट्रांसफॉर्मेशन लाए और उसकी जर्नी में हैंड होल्डिंग में सपोर्ट करूं। सो, उसके लिए मेरे सेशन चल रहे हैं, बहुत सारे सेशन आप कमेंट करके पूछ सकते हो। मॉर्निंग वाला सेशन चलता है और मेरे लाइफ टाइम वाला कनेक्शन ज्यादा है क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे साथ जो भी जुड़े वो लाइफ टाइम के लिए जुड़े, एक फैमिली बन के। मुझे भी ऐसा ना हो कि ये मेरे साथ एक महीने के लिए है या दो महीने के लिए है। तो मेरी जर्नी आपके साथ हमेशा लाइफ टाइम वाली ही रहती है, इसलिए मेरे सेशन में एनरोलमेंट ज्यादातर लाइफ टाइम वाले मेंबर ही करते हैं। और तब तक के लिए मैं आपको यूट्यूब पर जो वीडियो लाऊं उसको आप सुनो, प्रैक्टिस करो, कमेंट करो, आप मुझे सवाल करो, मैं मेरे पॉडकास्ट में सारी चीजें लेके आऊंगी जो आपको चाहिए, क्योंकि मेरा प्यार आपके लिए भी हमेशा के लिए लाइफ टाइम के लिए है। तो चलो आज हमारे टॉपिक की शुरुआत करते हैं। तो आज ज्यादातर मुझे कॉल आते हैं कि आप दूसरों को हील करना हो तो कैसे करते हो, आपने अपने रिश्तों को किस तरह से हील किया, या तो आप कहते हो कि ये सारी चीजें आपने हील की तो कैसे हील की। क्यों जब आप मेरी तकनीक से आप करोगे प्रैक्टिस तो आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा, क्योंकि मैंने इसकी बहुत प्रैक्टिस की है।
और मैंने प्रैक्टिस करके ही ये सारे रिजल्ट क्रिएट किए, इसलिए आप भी कर सकते हो, लेकिन आपको मेरे इंस्ट्रक्शन को हंड्रेड परसेंट फॉलो करना ही पड़ेगा, तभी उसका रिजल्ट मिलेगा, वरना आपको शॉर्ट टर्म रिजल्ट तो जरूर मिल जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म रिजल्ट के लिए आपको शायद ज्यादा मेहनत करनी पड़े। कि Ho'oponopono हीलिंग अगर हमें दूसरों के लिए करना हो तो कैसे कर सकते हैं। एक बहुत आसान सा तरीका है जो आपको भी पता है कि अगर हमें किसी और के लिए करना है तो उनका नाम लेके आप कर सकते हो। हो सकता है आप अपनी हस्बैंड वाइफ या तो कोई थर्ड पर्सन के लिए अगर करना चाहते हो तो आप इस तरह से टेम्पररी कर सकते हो कि उनका नाम बोला और उनके नाम के साथ I am sorry, please forgive me, thank you and I love you, आप इस तरह से भी कर सकते हो। आप अपने लिए भी करना है तो नॉर्मल तरीके से आप कर सकते हो कि अपने हार्ट पे हाथ रखा और अपने इमोशन को पहचाना, या तो जो भी सिचुएशन है उसको ध्यान में रख के आप रिजल्ट क्या क्रिएट करना चाहते हो ये सोच के भी आप Ho'oponopono हीलिंग कर सकते हो। जैसे कि आप बहुत गुस्से में हो और आप चाहते हो कि मुझे शांत माइंड चाहिए, पीस चाहिए, तो आप कह सकते हो कि यस, मैं अपने गुस्से को रिलीज करके पीस को अट्रैक्ट करना चाहता हूँ। I want to feel calm and peace. और उसके साथ भी आप कर सकते हो I am sorry, please forgive me, thank you, I love you, I am willing to feel peace, I am willing to feel calm, I am willing to feel loving and lovable, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. आप अपने लिए इस तरह से कर सकते हो, दूसरों के लिए दूसरों का नाम लेके कर सकते हो। तीसरा वे है जो बहुत ही एडवांस और बेहतर लॉन्ग टर्म वाला वे है, जैसे कि डॉक्टर ह्यूलैंड का कॉन्सेप्ट यही था कि जब हम दुनिया में कोई भी चीज अट्रैक्ट करते हैं तो उसके लिए सबसे पहला हमारा इमोशन रेडी होता है फील करने के लिए, तभी दुनिया की हर घटना हम अट्रैक्ट करते हैं। चाहे आप नेगेटिव न्यूज अट्रैक्ट करो, या तो आपने रास्ते में एक्सीडेंट देखा हो, या तो कोई भी चीज आपने देखी, या तो किसी का मर्डर के न्यूज भी आपने सुने, या तो चोरी सुनी, किसी बीमारी को आपने सुना, तो वो सारे इमोशन सबसे पहले आपके अंदर थे और उस इमोशन को फील करवाने के लिए दुनिया में कहीं ना कहीं जगह पे वो घटना होती है और वो घटना आपके नजर के सामने आती है या तो आपके कानों में आती है। तो ये कॉन्सेप्ट था डॉक्टर ह्यूलैंड का और यही कॉन्सेप्ट के जरिए वो डिस्टेंस हीलिंग करते थे सभी लोगों की। तो अगर आप सोचो एक एग्जाम्पल कि आपको कोई थर्ड पर्सन के लिए करना है, फॉर एग्जाम्पल ज्यादातर मेरे पास जो कॉल आते हैं तो विमेन्स के ज्यादा आते हैं कि उनके हस्बैंड की लाइफ में कोई ना कोई थर्ड पर्सन है।
और मेरे साथ भी ऐसे सिचुएशन थी और मैंने भी हील किया। तो let's I am talking to you कि किस तरह से कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप उस लड़की के लिए कर सकते हो या तो इस थर्ड पर्सन के लिए। अब मैं ये एग्जाम्पल दे रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ यही वाला, लेकिन ये फोन कॉल्स मैंने ज्यादा पाए हैं, इसीलिए मैं इसके बारे में बात कर रही हूँ, है ना, ताकि जिन लोगों ने कॉल किया उनको राइट आंसर मिल जाए और वो अच्छे से हीलिंग कर पाए, उनके लिए अपनी लाइफ को बेहतर कर पाए, है ना। तो उनको सिर्फ यही नहीं करना है कि वो जो थर्ड पर्सन है उसका नाम देख के ही I am sorry, please forgive me, thank you, I love you, वो कुछ टाइम के लिए आपको फायदा देगा लेकिन परमानेंट फायदा नहीं देगा। आपको अपने आप में जिम्मेदारी लेनी है, पहले सोचना है और एक्सेप्ट करना है कि वो जो थर्ड पर्सन है वो क्यों आया, क्योंकि मेरे अंदर कोई ना कोई इमोशन था, शायद मुझे पनिशमेंट देना था, शायद मेरे अंदर ज्वेलसी थी, शायद मैं अपने आप को इम्पोर्टेंस नहीं देती थी, शायद मेरे अंदर इनसिक्योरिटी थी। तो बहुत सारे ऐसे कोई ना कोई इमोशन है आपका, वो इमोशन को पहचानना है कि वो थर्ड पर्सन से मुझे कौन सा इमोशन सबसे ज्यादा फील हो रहा है और बहुत हाइपर लेवल का वो इमोशन मुझे फील हो रहा है। जब आप उस इमोशन को पहचानेंगे तो वो इमोशन को आपको डायरी में नोट डाउन करना है। वो एक नहीं होगे, बहुत सारे कॉम्बो होगा, है ना। हो सकता है पांच हो, सात हो, दस हो, पंद्रह हो, बीस हो, पच्चीस हो। वो सारे नेगेटिव इमोशन लिखने हैं कि उनके आने से क्या-क्या नेगेटिव इमोशन मुझे फील होते हैं। आपको अगेन एक्शन नहीं लिखनी है कि अच्छा मुझे ये करने का मन करता है, वो करने का मन करता है, नहीं बाबा, है ना, ये सब हमें नहीं करना है, हमें कोई एक्शन पे नहीं जाना है, हमें सिर्फ और सिर्फ हमारी फीलिंग और इमोशन को पहचानना है कि मुझे उस थर्ड पर्सन के आने से क्या फील होता है, और वो सारे नेगेटिव इमोशन आपको डायरी में लिखने हैं और वो एक एक इमोशन पकड़ के, जैसे कि आपने फील किया कि मुझे ज्वेलसी बहुत आती है, तो ज्वेलसी के साथ साथ एक फियर होता है, है ना, इनसिक्योरिटी होती है। तो आपके मन में अगर इनसिक्योरिटी है तो आप इनसिक्योरिटी के लिए आपको हीलिंग करना है, है ना। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले आपको जिम्मेदारी ले लेनी है कि I am taking hundred percent responsibility for creating this insecurity and I am willing to convert, release my insecurity and feeling secure. ये आपका पहला हो जाएगा सेंटेंस। उसके बाद दूसरा क्या हो जाएगा, I am sorry. Sorry किस बात के लिए? क्योंकि आपने उस इमोशन को अट्रैक्ट किया है ना, कि ये इमोशन मैंने ही क्रिएट किया, क्योंकि अपनी बॉडी में है ना वो इमोशन, किसी और की बॉडी में तो है नहीं, मुझे फीलिंग आती है, तो yes I am sorry because I am the creator of my emotion, like insecurity, jealousy, whatever the emotion, है ना। फिर देन आफ्टर आपको क्या करना है, माफी मांगनी है।
यूनिवर्स को कहना है कि I am asking for the forgiveness, मैं माफी मांगती हूँ, प्लीज फॉरगिव मी, क्योंकि मैं सेफ और सिक्योर नहीं फील कर पाई, या तो कोई भी पॉजिटिव इमोशन होगा आपका उसके ऑपोजिट वाला, वो मैं नहीं फील कर पाई या तो नहीं क्रिएट कर पाई, और उसके बदले मैंने नेगेटिव इमोशन क्रिएट किया, और मैं आपको रिलीज, मैं अपने आप में से रिलीज करती हूँ नेगेटिव इमोशन को, तो देते किसको है हम, यहाँ यूनिवर्स को, है ना, निकाल के रिलीज करके कहाँ देंगे हम, यहाँ ब्रह्मांड में। तो उनके लिए हमें माफी मांगनी है कि मैं आपको नेगेटिव इमोशन मेरा दे रही हूँ, सो प्लीज फॉरगिव मी। और उनको बोलना है thank you so much, I am very grateful कि आप यहाँ एग्जिस्ट करते हो, मुझे अपॉर्चुनिटी भी दी कि मैं हील करूँ और आपको सरेंडर कर दूँ मेरे नेगेटिव इमोशन को, and thank you so much, मुझे आप पे ट्रस्ट है और आपने मुझे हमेशा ही सपोर्ट किया है, जब जब मैं टूट गई हूँ तब तब आप मेरे साथ रहे हो। सो thank you आपके अबंडेंट सपोर्ट के लिए, एंड thank you मेरे इस इमोशन को अपने आप में एक्सेप्ट कर लेने के लिए और मुझमें से रिलीज करने के लिए। एंड प्यार जताना है कि I love this emotion क्योंकि इसको मैंने क्रिएट किया है, and I love to release this emotion and I love to create opposite, that means वो हैप्पी वाला इमोशन है ना। तो इसी तरह से आपको एक सेंटेंस फॉर्मेशन लिख लेना है, बना लेना है ऐसा हो तो, और उसको बार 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 एटलीस्ट सेवन डेज के लिए आप करो एक इमोशन को लेके जो बहुत ही स्ट्रांग वाला हो। और ये पूरा फॉर्मेशन बोल देने के बाद आपको 108 टाइम, जो मेरा वीडियो भी है तो आप वीडियो के साथ करोगे तो आपको ज्यादा उसका रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि उसमें एक 432 मेगाहर्ट्ज का म्यूजिक भी है, साथ साथ में मैंने एक positive emotion energy frequency create करके बोला है, तो उसके साथ आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको एनर्जी भी हीलिंग वाली मिल जाएगी। और तीसरा, क्योंकि आपको काउंट नहीं करना पड़ेगा 108 टाइम, ऑलरेडी वो काउंटेड है, तो सिर्फ आपके उनके साथ रिपीट करते रहोगे करते रहोगे तो आपका 108 टाइम हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया क्या करना है। आपको किसी के लिए भी हीलिंग नहीं करना है, उनको आपने अट्रैक्ट किया और उनके लिए आपको जो इमोशन क्रिएट होते हैं नेगेटिव, वो सारे इमोशन सभी एक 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 करके करो। सभी ऐसा नहीं कि 10-15 इमोशन का एक ही बार में कर दिया, नो, ऐसी चीटिंग नहीं करनी है, क्योंकि अगर आपने यहाँ चीटिंग की हीलिंग करने में तो वो दोबारा वो भी चीटिंग करके आ जाएगा, है ना, वो आप चाहते हो नहीं, क्योंकि कितने भी अच्छे ब्यूटीफुल रिलेशन क्यों ना हो, लेकिन हीलिंग करने से और भी मजेदार रिलेशन हो जाते हैं, हेल्थ भी और मजेदार हो जाती है, करियर भी और मजेदार हो जाता है और फाइनेंस भी और मजेदार हो जाता है। इसलिए मैं भी 4 बार करती हूँ। तो आप अगर हीलिंग की जर्नी में अभी एंटर हुए हो तो आपको 2 बार तो करना ही है, एक सुबह में कर लो, एक रात को कर लो, है ना। फिर चलते फिरते आप करो तो चलेगा। चलते फिरते आप कैसे कर सकते हो, कभी भी जैसे कि आप खाना पका रहे हो तो खाने के लिए भी कर सकते हो, है ना, कि यस ये मेरा खाना बहुत अच्छा बन रहा है, उसके अंदर से नेगेटिव एनर्जी मैं रिलीज कर रही हूँ और ये खाना खा के मेरी फैमिली बहुत हैप्पी हेल्दी लाइफ जी रही है, सब में प्यार बहुत बढ़ रहा है। ऐसा बोलते बोलते फिर I am sorry please forgive me, thank you, I love you, है ना। इसी तरह से बहुत आसान है, आप करोगे एक बार हैबिट बन जाएगी, तो जब भी आप खाना पकाओगे तो आप इसी तरह से करोगे और परिवार में प्यार बहुत ही बढ़ता जाएगा, बॉन्डिंग बढ़ती जाएगी। बट हाँ, आप प्रैक्टिस करो और आप मुझे बताओ कि आपने रिजल्ट क्रिएट किया और कमेंट में बताओ कि आपने किस तरह से अप्लाई करते हो और किस तरह से आपको रिजल्ट मिलता है। और उसका बीच में मैं एक पॉइंट बता दूं कि किसी ने यहाँ मेडिटेशन किया है? ओके, I tell you, अगर आपने किया हो तो आपको एक्सपीरियंस होगा, अगर नहीं किया तो मैं आपको बताती हूँ कि जब हम एक एक्सट्रीम लेवल का मेडिटेशन करते हैं तब हमें रोना आ जाता है या तो वाइब्रेशन होती है या समथिंग अंदर ही अनकंफर्टेबल होता है अपने अंदर, क्योंकि हमारे नेगेटिव इमोशन निकल रहे हैं, है ना। नेगेटिव एनर्जी जब बाहर निकलती है, बहुत ज्यादा हो और निकलती है, तो वो समवेयर समथिंग हमें लगता है कि कुछ पेन दे रही है, लेकिन उसको हमने सह लिया और फिर भी मेडिटेशन कंटिन्यू किया, कंटिन्यू किया, कंटिन्यू किया, तो फिर वो एकदम नेगेटिव एनर्जी रिलीज हो जाती है और फिर इतनी पीस, शांति और वो हमेशा के लिए परमानेंट चली जाती है। तो ज्यादातर लोग ना जब हीलिंग करते हैं तो हीलिंग के दौरान जब नेगेटिव एनर्जी निकलती है तब बहुत सारे ना जो अपने दबे हुए थॉट आएंगे, गुस्सा आएगा, रोना आएगा, बहुत सारी चीजें आएगी। तो अब का जो वो निकल रहा है, निकल रहा है, कई लोगों को थोड़ी बीमारी भी आती, बीमारी लाइक बुखार आ गया एंड लाइक समथिंग, है ना, स्मॉल स्मॉल। तो अगर ऐसा कुछ आता है तो वो छोड़ देते, उनको लगता है कि मैंने Ho'oponopono किया तो ऐसा हो रहा है। I tell you, ये एक मेडिटेशन ही है, Ho'oponopono मेडिटेशन है, एक थोड़ा एडवांस लेवल का है, है ना। तो जब हम उसको भी बहुत दिल से, हमारे अंदर बहुत नेगेटिव है उसको निकालने के लिए कर रहे हैं, तो सम टाइम इन बिटवीन हमें नेगेटिव फील होता है, इन बिटवीन हमें कुछ अनइजीनेस भी फील होता है, तो वहां आपको डर के गिव अप नहीं करना है। जब मैंने हीलिंग स्टार्ट किया तब तीन दिन, तीन दिन कंटिन्यूसली I was crying. तो आपको भी गिव अप नहीं करना है, आप स्टार्ट करो, उसे कंप्लीट करो, जो भी इमोशन है उसको कंप्लीट हील करो। I promise you आपके रिलेशन बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। I tell you, यहाँ स्टक मत हो जाना, क्योंकि सभी लोग जो गलती करते हैं ना, मुझे तो यही पर्सन चाहिए, नहीं बाबा, है ना। ये क्या कर रहे हैं हम लोग कि यूनिवर्स तो देने के लिए तैयार है, लेकिन हम यूनिवर्स को ना बता रहे कि मुझे ना इसी नल में से पानी चाहिए। यूनिवर्स से कि ये बिगड़ गया है बेटा, बाजू वाला खोल दे, वहां से मिलेगा। हमसे नहीं, मैं प्यासी मर जाऊंगी पूरी जिंदगी, लेकिन अगर पानी चाहिए तो मुझे यही नल से चाहिए। और इसीलिए हम ही वो है जो पानी को पी नहीं पाते हो और अपने जीवन को खत्म कर लेते हैं। उसी तरह थोड़ा प्यार का है तो आपको अपने प्यार वाली फीलिंग के लिए करना है, अपने इमोशन के लिए करना है, अपने लिए ही करना है आपको। और जो आपकी लाइफ में पर्सन है वो आपके लिए परफेक्ट होगा, कंप्लीट होगा, तो वो पर्सन भी हील हो जाएगा और आपके पास वापस आ जाएगा। और हो सकता है कि वो पर्सन आपके लिए राइट पर्सन ना हो तो वो अपने आप चला जाएगा और दूसरा पर्सन वैसा आएगा जो आपने सोचा भी नहीं होगा। सो बी ओपन, यूनिवर्स किस नल से पानी दे कोई मैटर नहीं करता, आपको फोकस करना है कि मुझे पानी मिलना चाहिए, है ना। वैसे आपकी लाइफ में प्यार होना चाहिए, Happy Marriage Life होनी चाहिए, खुशियां होनी चाहिए, वो मैटर करती है। आप भूल जाओ कि आप ये छोड़ ही दो, चॉइस यूनिवर्स को मत दो, आप एंड रिजल्ट दो कि मुझे ये चाहिए, उसके लिए हीलिंग करो। वो जो थर्ड पर्सन है वो भी अपने आप चली जाएगी और उनके लिए भी ब्लेसिंग देना है कि वो भी अपनी लाइफ में खुश रहे, हैप्पी रहे, उनको भी वो प्यार मिले जो शायद नहीं मिला है, इसीलिए वो यहाँ आई है, क्योंकि वो भी इनकम्प्लीट है, उनको भी प्यार की जरूरत है, है ना। So be kind for third person also, उनके लिए भी हीलिंग करो, उनके लिए भी 108 टाइम करो कि मैंने ही तुम्हें अट्रैक्ट किया और I am releasing negative energy between you and I am allowing you to be happy and healthy and successful in your life. उनके लिए भी बहुत अच्छी अच्छी ब्लेसिंग्स दो जो आप अपने लिए चाहते हो। अब आपको कहीं भी कंफ्यूजन है आप मुझे पूछ सकते हो, लेकिन मेक श्योर दो टाइम करना है, 108 टाइम, और पहले कन्वर्सेशन वाला पहले डायरी में बना दो, है ना। सो लेट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेश्चन है या तो आपको कंफ्यूजन है कि किस तरह से बनाना, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, तो मैं आपको बना के दूंगी, यहाँ पॉडकास्ट में बताऊंगी ताकि सभी लोगों को हेल्पफुल रहेगा, है ना। जो मेरे पास कॉल आए थे उस हिसाब से मैंने जवाब दिया आपको आज, तो वो पर्टिकुलर किससे ज्यादा थे, एक दो नहीं थे, ज्यादा थे, 10 से 15 कॉल मुझे सिर्फ रिलेशन को लेके आए थे, इसीलिए मैंने आपको ये बताया टॉपिक। अब आपका जो टॉपिक है आपको अगर नहीं आता तो प्लीज आस्क मी क्वेश्चन, और नेक्स्ट पॉडकास्ट में मैं आपका भी आंसर लेके आऊंगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, तब तक के लिए बाय बाय, I love.